सो, कैसे हो मेरे भाइयों, ये देख सकते हो एक पिंपल, बट ऐसे अनेक थे। देख सकते हो यहाँ पर, फिर यहाँ पर। अब इसको मैंने कैसे क्लियर किया, बहुत सारे पिंपल को एक पिंपल मैं कैसे लाया और ये भी जाने वाला है एक simple Garnier skin care routine follow करके। उसके बारे में पूरे डिटेल में बताऊंगा और अगर आप भी इसे प्रॉपरली फॉलो करोगे तो आपकी भी ऐसी स्किन क्लियर हो सकती है। और साथ ही मैं इस वीडियो के एंड में एक ऐसी सीक्रेट टिप बताऊंगा जो हर किसी ने फॉलो किए रहेंगे या फिर करने चाहिए जब भी उसे पिंपल्स आते हैं। तो तो चलिए आपको रूटीन क्या है ये मैं बताता हूँ। सो रूटीन जो होता है चालू हमारा फेस केयर का, रात को। रात को क्या करना है, रात को सोने से पहले अच्छे से Garnier men acno fight face wash से अपना चेहरा अच्छे से धो लो, अच्छे से धो लीजिए। उसके बाद क्या करिए, चेहरा पोंछ लीजिए अच्छे से एंड गार्नियर पिंपल पेन लाइए और जिस जगह पिंपल है उस पे डायरेक्टली लगाइए, ठीक है, उस पे डायरेक्टली लगाइए और कुछ ना करिए, सो जाइए। मेक श्योर करें कि ये प्रोडक्ट आप प्रॉपरली लगाओ। इसके लिए मैं ऐसे वीडियो लाया हूँ, पहले ही मैंने वीडियो बना के रखे कि फेस वॉश और पेन कैसे यूज़ करना है, तो उसे जाके देखिए और इस तरह से रात को लगाइए। रात का रूटीन वहाँ पे ख़त्म। अब इससे क्या होने वाला है, इससे जब आप फेस वॉश कर लेते हो तभी आपकी ऑयलीनेस कम हो जाती है। और सेकेंडली, जब आप पिंपल में जो जेल है, pimple pen, Garnier pimple pen का जेल लगाते हो तो वो क्या करता है, बड़े बड़े एक्ने को अपने आप सुखाना स्टार्ट कर देता है। जैसे कि ये यहाँ पे आप देख सकते हो कि बड़े बड़े एक्ने को अपने आप सुखाना स्टार्ट कर देता है। जैसे ये देख सकते हो, देखो ये बड़ा था बट देखो अभी अपने आप सूख रहा है, ठीक है। तो वैसे अपने को नाइट रूटीन रखना है। उसके बाद आती है मॉर्निंग रूटीन की बारी। मॉर्निंग रूटीन में जब आप सुबह उठ जाओ तो Garnier men acno face wash से अच्छे से फेस वॉश कर लीजिए और उसके आधे घंटे बाद Garnier men acno removal cream लगाइए। एक्ने क्लियरिंग क्रीम लगाने से क्या होगा कि जब वो क्रीम आप लगाओगे तो वो एक प्रोटेक्शन का काम देगी। सबसे पहला सुबह तो फेस वॉश अच्छे से वो जो जेल लगाया था रात को उसको क्लीन कर देगा, जो जेल का काम था वो हो गया है, उसके बाद वो जेल को क्लीन कर देगा और उसके बाद अच्छे से आपको क्या करना है, फेस वॉश करके क्रीम लगानी है। क्रीम की मात्रा बेहद कम रखनी है, इतनी भी ज़्यादा नहीं रखनी, इतनी भी कम नहीं रखनी है, ठीक है, लिमिटेड रखनी है। उससे क्या होगा, आपके फेस को एक प्रोटेक्शन मिलेगा। जब भी आप बाहर जाओ या किसी काम से जाओ, जो ऑयलीनेस हो रहा है, जो ड्राइनेस हो रहा है, वो मॉइस्चराइजर क्या करेगा, एक शील्ड की तरह, एक ढाल की तरह आपके स्किन को बचाएगा और आपकी स्किन को ऑयली होने से भरपूर बचाएगा।
पूरे दिन के लिए वो एक मॉइस्चराइजिंग क्रीम काफ़ी हो जाती है। तो ऐसे आपको आपका मॉर्निंग रूटीन रखना है। जैसे ही इवनिंग हो जाती है, शाम हो जाती है, शाम को क्या करना है, शाम को आपको अच्छे से फिर से एक बार फेस वॉश कर लेना है। पूरा अच्छे से फेस वॉश करने के बाद जो रात का रूटीन है वही फॉलो करना है। फिर से पेन लेना है, पेन से जेल लगाना है और जेल से फिर वो पिंपल धीरे धीरे सूख जाएगा। अब यहाँ पे ये रूटीन मैंने ज़्यादा लंबा रखा नहीं है, बेहद छोटा रखा है। रात को, सुबह और शाम, और शाम को वही रिपीट करना है जो हम रात को करने वाले हैं, मतलब जो जेल लगाने वाले हैं। अब इससे क्या हो रहा है, ये तीनों प्रोडक्ट कंसिस्टेंटली मेरे स्किन को, मीन्स यानी मेरे फेस को क्लीन रख रहे हैं। मैल, ठीक है, मैल, तेल यानी कि ऑयलीनेस, और उसके साथ साथ जो मेरे डेड स्किन्स है, डेड सेल्स है, उसे क्लीन करवा रहे। बार बार मेरा चेहरा धुल रहा है, उसी के साथ साथ जो पिंपल, जो बड़े बड़े पिंपल है वो जेल की वजह से सूख रहे हैं। तो एक वो रिजल्ट करता है धीरे धीरे एक अच्छे चेहरे की तरफ। अब मेन, मेन यहाँ पे क्या है, जब चेहरा धुलता रहता है, प्रोटेक्शन मिलती है उसे बाहर के एनवायरनमेंट से, एक मॉइस्चराइजर से, हाइड्रेटेड रहती है, नमी मौजूद रहती है अपने चेहरे की, तो जो एक्ने की प्रॉब्लम है वो धीरे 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 दूर हो जाती है। एक्ने भगाओ अभियान ऐसे ही करना है। अब उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, धीरे धीरे आपका चेहरा खिल उठता है, आप प्रॉपरली केयर लेने को स्टार्ट कर देते हो। तो ये रूटीन अगर आप फॉलो करते हो तो मैं कहता हूं कि सेवन डेज में आपको आपकी एक्ने की समस्या का जो, जो सोल्यूशन है वो इसमें मिलेगा आपको। ट्राई ज़रूर करके देखिए। तो ये रूटीन ज़रूर फॉलो कीजिए और जो भी आपको चीज़ें लगेगी उसकी लिंक मैंने नीचे दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाइए, खरीदिए और वो रूटीन चालू कर दीजिए। आप सच्ची में सेवन डेज में अच्छी स्किन पाओगे, एक्ने फ्री स्किन पाओगे। और फिर भी अगर आप नहीं पा रहे हो तो एक डॉक्टर के पास जाओ, स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाओ, अपनी समस्या बताओ, ठीक है। अब यहाँ पे सीक्रेट टिप, अगर आपने पूरा वीडियो नहीं देखा है और सीक्रेट टिप पे आ गए हो तो सॉरी मेरे दोस्त, आप बहुत गलत कर रहे हो। पूरा वीडियो देखो, पूरा वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा है। तो सीक्रेट टिप ये है, जब भी आप ये रूटीन फॉलो कर रहे हो, मेक श्योर करें जब भी आपने मॉइस्चराइजर लगाया हो उसके बाद भी बार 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 आप चेहरे पे हाथ ना लगाओ। बहुत से लोगों को मालूम नहीं पता क्या रहता है कि बार बार ऐसे चेहरे पे हाथ लगाएंगे, नहीं, रॉन्ग है, आप अपने चेहरे को डैमेज कर रहे हो। सेकेंडली, प्रोडक्ट लिमिटेड लो, लिमिटेड प्रोडक्ट लो, एकदम ज़्यादा मत लो। जैसे एकदम ज़्यादा भी नहीं, एकदम कम भी नहीं, ऐसे मात्रा में लो कि आपको वो प्रोडक्ट इफेक्ट देगा। तो बहुत से लोग ज़्यादा प्रोडक्ट लेते हैं तो उनको लगता है जल्दी इफेक्ट करेगा, वैसा नहीं रहता है कुछ। कम प्रोडक्ट रहेगा तो कम इफेक्ट करेगा, ऐसा कुछ नहीं है। प्रॉपर क्वांटिटी में प्रोडक्ट लो। जैसे आप टूथपेस्ट कैसे लेते हो कि जितना दांत को लगे उतना ही, वैसे ही ये प्रोडक्ट लेने। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक बार आपकी समस्या एक्ने की दूर हो गई है तो इस skin care routine को बंद कर दीजिए। जी हाँ, सही सुना, ये skin care routine long term के लिए अच्छा नहीं है, बिकॉज ये तीनों ही प्रोडक्ट्स में ऐसे कुछ तत्व है जो आपको ज़्यादा डैमेज पहुंचा सकते हैं अगर आपने लॉन्ग टर्म फॉलो किया तो। जब एक्ने आ जाता है, ये कुछ समय के लिए फॉलो करिए, जब आपके एक्ने कम हो गए तो ये बंद कर दीजिए। तो ऐसे आपको करना है। लॉन्ग टर्म के लिए फॉलो करोगे तो अच्छी बात नहीं है वो, ठीक है। अब डिटेल में वीडियो चाहिए तो मैंने इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में एक एक प्रोडक्ट के मैंने डिटेल वीडियो बनाए हैं, वहां पे आप जाके उसे देख सकते हो, ठीक है। तो stay healthy, stay happy, bye bye, be motivated. It's Rohan Wakchaure signing off. और अगर आपको और कोई भी क्वेरी हो तो नीचे इंस्टाग्राम पे जाइए, फॉलो करिए मुझे, उधर सवाल जवाब पूछिए, आपको मैं आंसर करूंगा। और थैंक यू फॉर वॉचिंग।